जय भोलेनाथ दोस्तों। DISCLAIMER, इसको पढ़ना अनिवार्य मैंडेटरी है, क्योंकि अब पूरा एग्जैक्टली एक घंटा बचा, आप देख सकते हो एग्जैक्टली वन आवर बचा है मार्केट को। चौदह बज के इकतीस मिनट यानी कि उनसठ मिनट बची है मार्केट को क्लोज होने में, उनसठ मिनट, ठीक है। सबसे पहले मार्केट देख लेते हैं। मार्केट गिरने का नाम नहीं ले रहा, लेकिन अब और बढ़ने वाला नहीं है, इतना मान के चलिए। ये 385.85 का जो हाई बना है, ये मुझे नहीं लगता टूटेगा, मुझे नहीं लगता आज। फिर भी इम्पॉसिबल कुछ नहीं है। हमने ये वाला कॉल बताया था 169 का स्टॉप लॉस पुट, तो वो अगर आ जाता तो स्टॉप लॉस मान लीजिएगा, और अगर ऊपर जाता है तो भी इंट्राडे ही काटना है इसको, ठीक है। और रही बात मारुति की, तो मैंने उस दिन भी चीख चीख के बोल दिया था, देखिए 7746 किसी ने इमेजिन किया था? 8 तारीख को 6641 पे इसका बाई कॉल दिया था, 6641 चेक कर लीजिए। 7500 प्लस का टारगेट दिया विद इन 31 मार्च। अब आज एक और जुबिलेंट फूड जो हमारी साँसें कल जो मैंने शॉर्ट करवाया था, उसने कम से कम कल की जो शॉर्ट करवाया था 2560, उससे 3 रुपये नीचे आया है। तो आप लोग यहाँ पे नो प्रॉफिट नो लॉस में भी काट सकते हो, ताकि कोई हेडेक नहीं रहे, क्योंकि मार्केट सुपर बुलिश हो रखा है और हम शॉर्ट के सौदे को, और ऑलरेडी ये 13-14% गिरा हुआ स्टॉक है, तो एक रिस्क लिया था मैंने, तो आपका लॉस नहीं हुआ कम से कम। अब आए तो थोड़ा चार्ट देख लेते हैं। 3 दिन की छुट्टी है, मैं नहीं चाहूँगा कोई भी कोई पोजीशन लेके जाए, लेके जाना है तो उसका तरीका मैं ढूंढता हूँ कैसे क्या कर सकते हैं। 24 मार्च देखना पड़ेगा, क्योंकि अब अगले दिन से तो वही एक्सपायरी चालू हो जाएगी। यहाँ तो देखिए पुट में बुरी तरह राइटिंग है, 17,000 में तो 17,000 तो ऐसा लग रहा है कि इम्पॉसिबल है आना नेक्स्ट वीक, इम्पॉसिबल। तो सबसे बड़ी सपोर्ट 17,000 पे ही है। तो मार्केट अगर अगले वीक नीचे भी आया तो 17,050 तक आएगा मैक्सिमम। अब यहाँ देखिए 17,300 पे भी लगभग इक्वल पुट राइटर खड़े हो गए, बस इसका पीसीआर काफ़ी बढ़ गया है। तो मुझे लगता है मंडे की तेज़ी या, या हो सकता है गिरावट के साथ मंडे को खोले। पीसीआर वीकली पीसीआर 1.3 आ गया है, हालांकि बढ़ता है, ऐसा कुछ नहीं है। नेक्स्ट वीक आप 17,200 तो ज़रूर देखोगे, और अगर हमारी लक अच्छा रहा तो एक बार 17,050 तक भी मार्केट ला सकता है, क्योंकि 17,500 जो है अब वो बोना लग रहा है 17,000 के पुट के सामने। देखिए इसकी डंडी देखिए और इसकी डंडी देखिए, कहाँ इसके सामने बोना लगने लग गया। अब तो ये भी बोना लगने लग गया 18,000 भी 17,000 के पुट के सामने, मतलब मार्केट सुपर तेजी में है। तो अब करना क्या चाहिए, करना यही चाहिए, सत्रह पाँच सौ का कॉल और सत्रह दो सौ का पुट नेक्स्ट वीक का, दोनों इक्वल क्वांटिटी में ले लीजिए। और अगर आप बुलिश है तो टू इस टू वन के रेशियो में ले लीजिए। जैसे सत्रह पाँच सौ का कॉल अगर आप दस लॉट लेते हो, अगर आप तेज़ी में हो तो पाँच लॉट सत्रह दो सौ के पुट की भी ले लीजिए। और मैं तो बोलूँगा बिल्कुल खाली हाथ जाइए, मंडे को जैसा खुलेगा वहीं पे हम लोग दाव खेल लेंगे, क्योंकि तीन दिन छुट्टी है, कुछ भी हो सकता है। बुलिश दिखा रहा है नो डाउट, क्योंकि देखिए नेक्स्ट वीक का पीसीआर भी पूरा बुलिश ही दिखा रहा है। ये देखिए सत्रह हज़ार पे कितनी बड़ी डंडी खड़ी की है इसने, इक्कीस लाख सत्तावन हज़ार पुट ऑप्शन है, उसके अगेंस्ट में सिर्फ चार लाख तिरासी हज़ार कॉल ऑप्शन है। अठारह हज़ार भी बोना लगने लग गया इसके सामने। तो तेज़ी तो दिख रही है, मगर आपको करना क्या चाहिए, सत्रह पाँच सौ के कॉल आठ लॉट ले लीजिए, सत्रह दो सौ के पुट पाँच लॉट ले लीजिए, फाइव इस टू एट, ठीक है, आठ लॉट और पाँच लॉट, वो भी रेशियो बहुत अच्छा जमेगा, लॉस आपको नहीं होगा, इतना मैं दावा कर सकता हूँ, क्योंकि बड़ी मूवमेंट और आएगी नेक्स्ट वीक भी। इस तरह अब, अब यहाँ पे चार्ट भी देखेंगे हम, निफ्टी का डेली चार्ट, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, वीकली चार्ट स्पेशली, यहाँ पे वीकली चार्ट देखना जरूरी है क्योंकि डेली चार्ट से कोई लेन देन नहीं है। डेली चार्ट तो, तो वीकली चार्ट में बुलिश ही दिखा रहा है, इतनी सुपर बुलिश कैंडल है तो ये तो अठारह हज़ार भी नेक्स्ट वीक दिखा देगा, ऐसा दिख रहा है। तो मैं चाहूँगा मैं दस कॉल लूँगा सत्रह पाँच सौ की और साथ में छः पुट लूँगा सत्रह दो सौ की, सत्रह पाँच सौ की दस कॉल और छः पुट सत्रह दो सौ की, एकदम तीन पच्चीस पे लूँगा ये सब, उसके पहले नहीं लूँगा। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद।